बिराट कोली अपना हर एक special moment अनुश्का के साथ share करते है ठिक ऐसे ही बिराट कोली ने जब अपना सौबा test special match खेला तो अनुश्का के साथ spend करा और मैदान में ही उनको गले लगा लिया आपने अगर मेरे चैनल को भी तक subscribe नहीं किया है तो जल से जल subscribe करें बिराट कोली के लिए शुकरवार का दिन बेहदी खास था इसी दिन वे अपने test career में 12 मैच खेलने उत्रे मैच से पहले बिराट कोली ने ये उपलबदी हासिल करी की सम्मानित भी किया गया और उनको ये पल बेहदी खास लगा कोली ने ये उपलबदी श्री लंका के खिलाब दो test की सीरीज खेलने से पहले हासिल की ये मैच मोहाली के मैदान में 4 मार्च को खेला गया मोहाली टेस्ट में टॉस के बाद टीम इंडिया के कोच राहूल रबिड ने बिराट कोली के सौबे टेस्ट के लिए सम्मानित भी किया और रबिड ने कोली को एक स्पेशल कैप सौपी इस सम्मान के बाद बिराट कोली काफी एमोशनल हो गए और सम्मान के दोरान कोली के साथ उनकी पतनी जो बॉलीवुट की फेमस एक्टरेस है वो है अनुशका सौर्मा भी मौजुद रही स्टेडियम में कोली के भाई और बचपन के कोच भी मौजुद रही सम्मान के बाद कोली ने पतनी को मैदान में ही गले लगा लिया और खुशी से आंसू आ गए इंडियन कोच द्रबिर ने जब कोली को स्पेशल कैप दिया तो बिराट ने कहा ये मेरे लिए काफी प्राउड मूमेंट है क्योंकि ये मेरे हंडेड वाट टेस्ट मैच है और मेरे बचपन के हीरो से मुझे ये कैप मिल रहा है मेरे पास अंडर 15 की वो फोटो आज भी है जहां मैं आपके साथ खड़ा होकर सिर्फ आपको ही देख रहा था बिरट कोली ने द्रवीर के साथ वो बचपन की फोटो शेयर करी और लिखा इस तरह के पल देखकर आपको यकीन हो जाता है कि आप कहां थे और कहां पहुँच चुके है एक पल मैं लेजेंड के साथ आँख मिलाने की कोशिश कर रहा था और वही मेरा इंटर्व्यू कर रहा है मुझे लगता है कि सपने सच होते है कोली से पहले दुनिया के 70 खिलारी और भारत में उन में से 11 खिलारी ऐसे है जो अपना सौबा टेस्ट मैच खेल चुके है